आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। निम्नलिखित बारंबारता बंटन के लिए कम प्रकार का और अधिक प्रकार का तोरण खींचें। अब यहाँ पर हमें कम प्रकार का और अधिक प्रकार का तोरण खींचना है, तो देखिए से कम और से अधिक प्रकार का हमें तोरण खींचना है। तो इसके लिए जैसे हमें अंतराल दिया हुआ है, मान लीजिए 10 से लेके 20, तो सबसे पहले हमें क्या बनाना पड़ेगा, से कम का हमें वर्ग लेना पड़ेगा और उसकी हमें क्या लेनी पड़ेगी, संचयी बारंबारता, तब जाके हम उसका तोरण खींच सकते हैं। इसी तरह से से अधिक के लिए भी हमें संचयी बारंबारता लिखनी पड़ेगी, क्योंकि जो तोरण खींचता है वो संचयी बारंबारता और उस वर्ग में खींचता है, से कम या से अधिक के लिए। तो देखिए 10 से 20 है अंतराल और हमें किसका बनाना है, से कम का। तो से कम में हम क्या करते हैं, जो उच्च सीमाएँ होती हैं उसको लिखते हैं। जैसे यहाँ पर 20 है, फिर यहाँ 30 है, फिर यहाँ 40 है, फिर यहाँ 50 है और फिर यहाँ 60 है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, 20 से कम, ठीक है। फिर अगला हम क्या लिखेंगे, 30 से कम, फिर अगला हम लिखेंगे 40 से कम, फिर अगला हम लिखेंगे 50 से कम, फिर अगला हम लिखेंगे 60 से कम। इसी तरह से जो से अधिक वाली श्रेणी मतलब सारणी हम बनाते हैं उसमें हम क्या करते हैं, निम्न सीमाओं को लेते हैं। जैसे 10 है, 20 है और 30 है और 40 है और 50 है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 10 से अधिक, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, अगला 20 से अधिक, फिर अगला लिखेंगे 30 से अधिक, फिर अगला लिखेंगे 40 से अधिक, फिर अगला लिखेंगे 50 से अधिक और इनकी संचयी बारंबारता लिखेंगे। देखिए जे से कम के लिए तो संचयी बारंबारता क्या होगी, 10 से 20 से कम के लिए तो क्या है, 5 है। लेकिन जब हम 30 से कम लिखेंगे तो 20 से 30 के बीच में जो 12 है वो आ जाएगा और प्लस ये 5 भी आएंगे जो 20 से कम है। जो 20 से कम है वो 30 से कम तो होंगे ही होंगे, तो 5 में 12 जुड़ जाएगा, यानी कितना हो जाएगा, 17 हो जाएगा। उसके बाद अगला है 40 से कम, तो 40 से कम में 30 से 40 के बीच में जो 8 है, एक तो ये आ जाएंगे और 17 ये आ जाएंगे, यानी कितने हो जाएंगे, 25 हो जाएंगे, ठीक है। फिर अगला क्या है, अगला है आपका 50 से कम, तो 50 से कम में एक तो 15 ये आ जाएंगे और 25 ये आ जाएंगे, यानी कितने हो जाएंगे, 40 हो जाएंगे। फिर अगला है 60 से कम, तो 60 से कम में एक तो 40 ये आएंगे और 10 ये आ जाएंगे, यानी कितने हो जाएंगे, 50, ठीक है। इसी तरह से अब हम संचयी बारंबारता निकाल लेंगे से अधिक के लिए। तो यहाँ पर कैसे निकालेंगे, इसमें हम नीचे से शुरू करते हैं, यानी कि पीछे से शुरू करते हैं ऐसे। तो देखिए 50 से अधिक वाले कितने हैं, 10 हैं। जो 50 से 60 के बीच में वही तो 50 से अधिक हैं, तो ये आ जाएगा 10।
उसके बाद चालीस से अधिक वाले कितने हैं? देखिए, जो पचास से अधिक हैं वो चालीस से भी अधिक है, यानी ये दस तो आएँगे ही आएँगे। और जो चालीस से पचास के बीच में है, ये पंद्रह, ये बीस में जुड़ जाएँगे, यानी कितने हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। फिर तीस से अधिक, तीस से अधिक में जो तीस से चालीस के बीच में एक तो वो आएँगे और पच्चीस ये आ जाएँगे, क्योंकि ये चालीस से अधिक है तो वो तीस के से अधिक आएगा ही आएगा। तो पच्चीस और आठ कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका तैंतीस, ठीक है? फिर उसके बाद है अगला ये बीस से अधिक तो बीस से अधिक में है बारह। बारह ये हैं और तीस से अधिक वाले बीस से अधिक वाले में भी आ जाएँगे, यानी तैंतीस और बारह कितने हो जाएँगे? पैंतालीस हो जाएँगे। फिर आता है दस से अधिक तो दस से अधिक में एक तो ये आ जाएँगे पैंतालीस, जो बीस से अधिक हैं वो दस से भी अधिक हैं, और पाँच ये आ जाएँगे जो कि दस से बीस के बीच में, यानी कितने हो जाएँगे कुल पचास। तो देखिए ये भी पचास आ गया, ये भी पचास आ गया, यानी हमारी सारणी बिल्कुल तैयार है, सही है। अब इसके बाद हम एक ग्राफ पेपर लेंगे और ग्राफ पेपर के एक्स अक्ष पर तो हम क्या ले लेंगे, वर्ग ले लेंगे जो हमें वर्ग दिए गए हैं, और वाई अक्ष पर हम ले लेंगे उनकी संचयी बारंबारता, और इसके लिए अब हम तोरण खींचेंगे। तो देखिए लाल रंग से मैं से कम का तोरण खींचूँगा, 20 से कम के लिए बारंबारता कितनी है, संचयी पाँच है, तो 20 से कम के लिए संचयी बारंबारता पाँच है, यानी कि ये वाला बिंदु हो जाएगा। उसके बाद है 30 से कम के लिए संचयी बारंबारता 17 है, तो 30 से कम के लिए संचयी बारंबारता 17 यानी यहाँ कहीं पर होगा, ये वाला बिंदु हो जाएगा, तो ये हो गया। फिर अगला क्या है, अगला है 40 से कम के लिए 25 है, तो 40 से कम के लिए 25 यानी ये वाला बिंदु होगा इस तरह से। फिर अगला क्या है, 50 से कम के लिए 40 है, तो 50 से कम के लिए 40 है, यानी कि ये वाला बिंदु होगा, ये हो गया, ठीक है। उसके बाद अगला है 60 से कम के लिए 50 है, तो 60 से कम के लिए कितना है 50, यानी कि ये वाला बिंदु हो जाएगा। अब मैं इन बिंदुओं को पेंसिल की सहायता से हल्के हाथ से मिला दूँगा इस तरह से, ठीक है, ये हो गया। ये तो किसका तोरण हो गया, ये तो से कम प्रकार का तोरण हो गया, से कम प्रकार का तोरण, ठीक है, से कम प्रकार का तोरण हो गया ये, ठीक है। उसके बाद अब मैं काले रंग से से अधिक प्रकार का तोरण खींचूँगा। तो से अधिक के लिए क्या है, 10 से अधिक वाले कितनी है संचयी बारंबारता 50 है, तो 10 से अधिक वाले के लिए कितनी है 50, यानी ये वाला बिंदु होगा। उसके बाद 20 से अधिक वाले हैं 45, यानी कि इससे ठीक नीचे, यानी कि ये वाला बिंदु हो जाएगा। उसके बाद अगला क्या है, 30 से अधिक के लिए है 33, 30 से अधिक के लिए 33 है, यानी कि ये यहाँ कहीं पर होगा ये वाला बिंदु, ठीक है। उसके बाद 40 से अधिक के लिए 25 है, तो 40 से अधिक के लिए कितना है 25, यानी कि यही बिंदु आएगा दोनों के लिए, ठीक है। फिर अगला क्या है, 50 से अधिक के लिए 10 है, तो 50 से अधिक के लिए कितना है 10, यानी कि ये ये वाला बिंदु होगा। अब मैं इन काले जितने भी बिंदु हैं इनको हल्के हाथ से पेंसिल की सहायता से इस तरह से मिला दूँगा, ये देखिए।
ये हो गया, ठीक है। तो ये हमने किसका तोरण खींचा है? से अधिक प्रकार का तोरण हमने खींचा है, से अधिक प्रकार का तोरण, ठीक है। तो इस तरह से हम दोनों का तोरण खींच देंगे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।